जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि नवरात्रि कलश का विसर्जन किस प्रकार करें, माता की चौकी किस प्रकार हटाएं। दोस्तों, विसर्जन के समय अक्सर लोग छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं और कुछ चीज़ों को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि हमें किस चीज़ का विसर्जन करना चाहिए और किस चीज़ का विसर्जन नहीं करना चाहिए। तो आज मैं आपको कलश विसर्जन की कंप्लीट जानकारी दूंगी कि आपको माता की चौकी कैसे हटानी है और कलश का और खाली कलश का क्या करना है, कलश के अंदर जो जल होता है उसका क्या करना है, इसके अलावा जवारों का विसर्जन कैसे करना है, अखंड ज्योति का आपको क्या करना चाहिए और जो कलावा है, लौंग है, सुपारी है, सिक्का है, उसका क्या करना है, चावल का क्या करना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी विसर्जन की मिलेगी, इसलिए लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि आपको विसर्जन कब करना चाहिए। दोस्तों, कलश का विसर्जन हमेशा दसवीं तिथि में ही करना चाहिए। आप विसर्जन दसवीं तिथि में सूर्योदय होने के बाद करें। आप सूर्योदय से लेके सूर्यास्त के बीच में विसर्जन कर दें। दसवीं को सूर्यास्त के बाद विसर्जन नहीं करना चाहिए। दसवीं को किया गया विसर्जन सर्वोत्तम माना जाता है। आप इस दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके माता की विधिवत पूजा करें। इसके बाद माता को और कलश को प्रणाम करते हुए उनका आशीर्वाद लें और हाथ जोड़ के माँ से प्रार्थना करें कि माँ, मैंने आपकी नवरात्र के नौ दिनों के व्रत पूरी भक्ति और श्रद्धा के साथ किए हैं। आप हमें अपना आशीर्वाद प्रदान करें और हमारे घर में सुख, शांति और समृद्धि बनाए रखें। साथ ही साथ नौ दिनों में अगर आपसे कोई भूल चूक हुई हो तो उसकी क्षमा याचना भी अवश्य करें। अब आप सबसे पहले आप माता का जयकारा बोलते हुए चौकी को अपने स्थान से थोड़ा सा हटा लें। अब आप एक बड़ी सी थाली ले लें, क्योंकि जब भी आप कोई चीज़ हटाएंगे तो उसे ध्यान रखें कि आप डायरेक्ट ज़मीन पर नहीं रखें। आप कोई भी चीज़ हटाएं तो उसे थाली पर रखें, ना कि ज़मीन पर। अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि जल्दबाजी में कलश हटाते समय फूल, नारियल आदि चीज़ें ज़मीन पर रख देते हैं, तो आप ये गलती ना करें। आप एक थाली ले लें और सभी सामग्री धीरे-धीरे करके थाली में रखते जाएं।
अब आप सबसे पहले कलश का विसर्जन करें। इसके लिए आप सबसे पहले कलश का नारियल उठाकर उसे थाली में रख दें और जो चावल की कटोरी है अब आप उसे उठाएं। अब इसके बाद कलश में जो आम के पत्ते रखे हैं आप उन्हें उठाएं और इसके बाद जो कलश के अंदर हल्दी, सुपारी, सिक्का, कौड़ी जो भी डाला है आप उसे निकाल लें। उसे भी आप थाली में एक साइड रख लें। अब आप माता का जयकारा बोलते हुए कलश को अपने स्थान से उठा लें। ध्यान रहे कलश आप अपने दोनों हाथों से उठाएं। फिर जो आम के पत्ते हैं उसकी सहायता से आप कलश के जल को अपने पूरे घर में छिड़काव करें। ध्यान रखें कि अपने मेन गेट पर छिड़काव अवश्य करें और घर के टॉयलेट और बाथरूम को छोड़कर पूरे घर में छिड़काव करें। थोड़ा सा जल घर के सदस्यों को भी प्रसाद स्वरूप ग्रहण करवाएं। इसके बाद जो हल्दी, सुपारी, सिक्का कलश के अंदर से निकला है उसे आप किसी लाल कपड़े में बांधकर अपने पूजा स्थान या धन स्थान पर रखें। ऐसा करने से आपके घर पर माता लक्ष्मी का स्थायी वास बना रहता है। और जो आम के पत्ते हैं अगर वह सूखे नहीं हैं तो फिर आप उन्हें अपने घर पर कलावे की मदद से बंदरवान बनाकर अपने मेन गेट में टांग सकते हैं। और अगर पत्ते सूख गए हैं तो फिर आप उनका विसर्जन कर दें। और नारियल के ऊपर जो कलावा बंधा है या कलश के मुख में जो कलावा बंधा है उसे घर के सदस्यों के हाथ में या अपने हाथ में भी बांध सकते हैं। और अगर कलश का जल छिड़काव करने के बाद भी बच जाए तो आप उसे किसी पवित्र पेड़ के गमले में डाल सकते हैं। आप जानते हैं कि खाली कलश का क्या करना है। यदि आपका कलश मिट्टी का है तो ध्यान रखें कि मिट्टी के कलश का हमेशा विसर्जन ही किया जाएगा। और यदि आपका कलश पीतल, तांबा या किसी धातु का है तो आप उसे अपने पूजा स्थल पर यूज़ कर सकते हैं या पुनः अगले साल उसी पर कलश स्थापना कर सकते हैं। ध्यान रखें कि मिट्टी के कलश का दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जाता है। मिट्टी का जो भी पात्र है, दीपक वगैरह, उन सभी का विसर्जन होगा। और अब जानते हैं कि कलश के ऊपर रखे नारियल का क्या करना चाहिए, उसे तोड़ना चाहिए या नहीं, क्योंकि बहुत से लोगों का मानना है कि नारियल को प्रसाद स्वरूप खा सकते हैं, या वहीं कुछ लोगों का मानना ये भी है कि कलश के ऊपर रखे नारियल का हमेशा विसर्जन ही करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि कलश के ऊपर रखे नारियल को श्रीफल कहते हैं, यानी ये देवी लक्ष्मी का स्वरूप मानकर हम उसकी नौ दिनों तक पूजा अर्चना करते हैं। तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आप इस नारियल का विसर्जन करें। और यदि आपने कलश के ऊपर सूखा नारियल रखा है तो आप उसे देवी स्वरूप मानकर अपने लाल कपड़े में लपेटकर उसे अपने घर के मंदिर पर रखकर पूजा अर्चना कर सकते हैं, या फिर इस सूखे नारियल को लाल कपड़े में लपेटकर अपने धन स्थान पर भी रख सकते हैं।
इससे भी घर में बरकत होती है। और अगर आप उसे घर में नहीं रखना चाहते हैं तो फिर आप इस नारियल का विसर्जन ही करें, यही उचित होगा। और अब जानते हैं कि कलश के ऊपर रखी चावल की कटोरी या जो भी अनाज आपने इस्तेमाल किया है उसका क्या करना चाहिए। दोस्तों, कटोरी के चावल या आपने कहीं भी अनाज का इस्तेमाल किया है तो आप चाहें तो उसे ब्राह्मण को दान दे दें, या अगर बहुत थोड़े से हैं तो फिर आप अपने घर की छत पर चिड़ियों को खाने के लिए ये चावल डाल सकते हैं। और अगर चावलों में मिट्टी या कंकर आदि मिल गए हैं तो फिर आप इनका विसर्जन कर दें। और अब बात करते हैं अखंड ज्योति की। तो दोस्तों, अगर आपकी अखंड ज्योति में घी है तो जितना घी बचा है उसे पहले पूरा होने दें। कभी भी अखंड ज्योति को बीच में स्वयं न बुझाएं। आप उस अखंड ज्योति को पूर्ण होने दें। जब वह पूर्ण होकर स्वतः ही बुझ जाए तभी आप उसको हटाएं, अन्यथा उससे पहले उसका विसर्जन ना करें। और अब जानते हैं कि जिन लोगों ने जवारे यानी खेतरी बोई है उसका विसर्जन कैसे करना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आप उन जवारों में से थोड़े से जवारे तोड़ लें और उन्हें अपने कानों में लगाएं या कुछ जवारे लेकर अपने घर के लॉकर में रखें। इससे घर आपका हमेशा अन्न और धन से भरा रहेगा। दोस्तों, कुछ जवारों को प्रसाद स्वरूप घर के सभी सदस्यों को भी ग्रहण करना चाहिए। अब आप बचे हुए जवारों को गाय को खिला सकते हैं या फिर आप जवारों को किसी नदी या तालाब में विसर्जित भी कर सकते हैं। और जवारों के नीचे अगर जो मिट्टी है उसे आप अपने घर के गमले में मिला सकते हैं। और जवारे के नीचे जो चौड़ा मिट्टी का पात्र होता है उसका आपको विसर्जन ही करना चाहिए। मिट्टी की कोई भी चीज़ है, दीपक, कलश, जवारे का बर्तन, उन सभी का विसर्जन होगा, ध्यान रखें। इसके अलावा अब बात आई माता की चौकी कैसे हटाएं। इसमें लोग अक्सर गलती करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप माता की फ़ोटो को उठाकर अपने घर के मंदिर पर स्थान दें और उसके बाद जो श्रृंगार आदि की सामग्री चढ़ाई हुई है उसे घर की कोई सुहागिन महिला माँ का आशीर्वाद स्वरूप प्रयोग कर सकती है, या आप सुहाग की सामग्री को किसी ब्राह्मण को या ब्राह्मणी को दान कर सकते हैं। फिर इसके बाद जो भी माँ के सामने फूल माला आदि चढ़ा है या जो भी सामग्री विसर्जन के लायक है तो उन्हें आप विसर्जित कर दें। और यदि लौंग और इलायची आदि है तो उसे आप चाहें तो प्रसाद स्वरूप खा सकते हैं या फिर उनका भी विसर्जन कर सकते हैं। और जो लाल कपड़ा बिछाया है चौकी पर उसे आप किसी ब्राह्मण को दान कर दें।
और अब आप चौकी को अपनी जगह से उठा लें और चौकी को भी अपने घर के मंदिर पर जहां आप चौकी रखते हैं वहां रख दें। ध्यान रखें कि लकड़ी की चौकी को तुरंत धोकर ना रखें, आप ऐसे ही चौकी को रख दें। आप चाहें तो थोड़े दिन बाद उसे धोकर रखें, लेकिन तुरंत आप इस चौकी को धोएं नहीं। तो दोस्तों, इस तरह से आप पूरी भक्ति और श्रद्धा और सावधानी के साथ नवरात्रि का विसर्जन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।